Practice set 5.2 question number three. So हमें यहाँ पर क्या देके रखा है कि the sum of age of Priyanka, ठीक है, the sum of age of Priyanka. So यहाँ प्रियंका की कोई एज है जो हमें फिलहाल अननोन है और मैंने उसे इंडिकेट किया है, मैं उसे क्या मानने वाला हूँ, एक्स। एंड दीपिका, तो एक और पर्सन है दीपिका, ठीक है, एक और गर्ल है दीपिका, उसकी एज पता नहीं, उसको मैं क्या मार्क करके रखूंगा, वाई, ठीक है। लेकिन अगर sum of age of Priyanka and Deepika करूं, यानी क्या करूंगा मैं, इन दोनों की सम, प्रियंका की एज और दीपिका की एज को अगर मैं सम करूं तो मुझे क्या मिलेगा, 34 मिलेगा, करेक्ट है, ओके। सो ये हमारी बन जाएगी फर्स्ट कंडीशन। तो इसमें हमें अननोन क्या है, प्रियंका की age as well as Deepika की एज। सो हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेट करेंगे, let let Priyanka age, let Priyanka age be x and Deepika, and Deepika age be y, बराबर है। बी एक्स ईयर बोल देते हैं और ये भी क्या बोल देते हैं, इन ईयर्स, क्योंकि एज तो इन ईयर्स गिनेंगे ना हम लोग, ओके। सो ये हमने एज्यूम किया। तो from first condition, from first condition, from first condition हमें क्या देखने मिल रहा है कि sum of Priyanka age and Deepika age, दोनों का सम करो, प्रियंका की एज का और दीपिका की एज का सम करो। तो प्रियंका की एज क्या है, एक्स है, सम का मतलब क्या होता है, प्लस करो with Deepika age, that is Y, तो हमें टोटल एज मिलेगी। और कितनी टोटल एज होती है दोनों की मिला करके, 34 ईयर्स। तो sum of Priyanka age and Deepika age is equal to 34 years. So हमें यहाँ पर फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग फर्स्ट हमारा इक्वेशन तैयार हो जाता है, okay. Similarly from second condition देखते हैं, सेकेंड कंडीशन हमें कुछ दी हुई है, आगे का स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो वह सेकेंड कंडीशन की तरह होगा, ओके। सो मैंने रेड से मार्क किया इसको, सेकेंड कंडीशन को। क्या बोल रहे हैं वहां पर, प्रियंका जो है, प्रियंका इज एल्डर, एल्डर मतलब बड़ी है, Priyanka is elder to Deepika, मतलब दीपिका से वो बड़ी है, कितने साल से, by 6 year. So Priyanka is elder to Deepika by 6 year. So इन दोनों में बड़ा कौन हुआ, प्रियंका बड़ी है, किससे बड़ी है, दीपिका से। सो दीपिका से कितनी बड़ी है, 6 साल। सो अगर मैं दीपिका की एज में 6 ऐड करूंगा, बराबर है, तो दीपिका की एज में अगर मैं 6 ऐड करता हूं तो मुझे क्या मिलेगी, किसकी एज की मिल जाएगी, प्रियंका की एज मिलेगी ना, क्योंकि प्रियंका बड़ी है, दीपिका से कितनी बड़ी है, 6। सो यहाँ पर दीपिका की एज में अगर 6 ऐड करूँ तो किसकी एज मिलेगी, प्रियंका की। सो मैं ऐसा लिख सकता हूं कि अगर मैं दीपिका की एज में 6 ऐड करूं तो मुझे किसकी एज मिलने वाली है, प्रियंका की। सो प्रियंका की एज क्या आती, एक्स। सो यहाँ पे इक्वल टू देखो, सो यहाँ पे ये दीपिका की, प्रियंका की एज है जो कि दीपिका की एज से 6 ज्यादा है, वही ये स्टेटमेंट भी है, बराबर है। सो हमारे फ्रॉम सेकंड कंडीशन हमें ये मिलता है x is equals to y plus six.
करेक्ट है। अब लेकिन ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है क्या? नहीं, हमें x चाहिए, उसके बाद y इधर चाहिए, तो प्लस y इस तरफ जाएगा तो क्या बनेगा? Minus y equals to six, equation number two. Okay, so यहाँ पर हमारे दो इक्वेशन ऑब्टेन हो गए, from condition one and from condition two. Okay, अब नोटिस करो कि ये प्लस वाई है और ये माइनस वाई है। अगर आप सिंपल फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को ऐड कर दो तो plus y minus y plus minus cut हो जाएगा, यानी सिर्फ क्या बचेगा? एक्स। ओके, सो हम क्या करेंगे? Adding, adding equation one and two. क्यों ऐड करें समझ में आ रहा है? क्योंकि एक प्लस है और एक माइनस है, वो कैंसिल हो जाएगा। Okay, so x plus y equals to thirty four, x minus y equals to six. अब ऐड कर रहे हैं, ऐड करते वक्त ऐड करना है, प्लस करना है हमको, तो प्लस वाई माइनस वाई कितना होता है? Zero. But x plus x add करें ना, एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा? टू एक्स, बराबर है। एंड थर्टी फोर प्लस सिक्स कितना हो जाएगा? Thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty. So two x plus zero equals to forty. और इसी को मैं अगर आगे सॉल्व करूं, that is two x equals to forty, then x equals to क्या मिलेगा? Forty by two. Then x equals to क्या मिलेगा? टू वन जा एंड टू टू जा फोर और ये जीरो, यानी ट्वेंटी जा फोर्टी। सो एक्स की वैल्यू मिली जा करके ट्वेंटी, बराबर है। सो एक्स क्या था? X was the age of Priyanka, बराबर है। सो हमें एज ऑफ प्रियंका तो मिल गई है, बट हमें क्या बाकी है निकालना? Age of Deepika. Okay, so Deepika की एज को निकालने के लिए ऊपर हमारे पास दो इक्वेशन अवेलेबल है ना, यहाँ पर वन और टू। इनमें से किसी में भी अगर तुम x की वैल्यू को डाल दो तो किसका आंसर मिलेगा आपको? Y का मिलेगा। ओके, सो मैं इक्वेशन नंबर वन को कॉपी करता हूँ, x plus y equals to thirty four. Okay, so x plus y equals to thirty four है। अब इसमें x की वैल्यू क्या है? ट्वेंटी होगी, तो x की वैल्यू को अगर मैं ट्वेंटी यहाँ डाल दूं, twenty plus y equals to क्या मिला? Thirty four. Okay, so y equals to thirty four, twenty को उस तरफ भेजो, minus twenty. Okay, so y equals to thirty four minus twenty कितना मिलेगा? फोर्टीन। सो हमें ये किसकी एज मिली? ये तो दीपिका, सॉरी प्रियंका, और ये कौन है? दीपिका, बराबर है क्या? हम चाहे तो इसको चेक भी कर सकते हैं। नोटिस करो किसी भी इक्वेशन में आप डालो इसको, देखो हमें x का आंसर कितना मिला है? ट्वेंटी मिला है, और y का आंसर कितना मिला है? फोर्टीन मिला है। अगर मैं इस इक्वेशन में डालूं तो क्या मिलेगा? देखो twenty minus fourteen equals to कितना मिल रहा है? सिक्स मिलेगा ना, तो ये करेक्ट है ना, इक्वेशन टू से वेरीफाई हो गया। सो ये सब सिर्फ चेक करने के लिए, आपको ये सॉल्व करके दिखाना नहीं है, ये सिर्फ चेक करने के लिए था। सो हमें फाइनली क्या मिल गया? प्रियंका की एज मिल गई और दीपिका की एज मिल गई। सो मैं यहाँ पे देख सकता हूँ, therefore Priyanka age is 20 years and Deepika age is 14 years, क्योंकि एजेस है ये, इसका आंसर ईयर्स में आएगा। ओके, सो यहाँ पर मेन आपको फोकस करना होगा इनकी दो कंडीशन बनाने पर, ये कंडीशन वन और कंडीशन टू। कंडीशन वन और कंडीशन टू के लिए तुम्हारे पास ये स्टेटमेंट्स अवेलेबल हैं। Okay, thank you.